एक vegetarian diet full day by vegetarian diet weight loss के लिए क्या होनी चाहिए Full day vegetarian diet के लिए सबसे पहले आपको अपनी calories निकालनी होगी कि आपको target कितनी calories लेनी है आप non-veg हो या veg हो आपको calories deficit में जाना पड़ेगा Calorie deficit के लिए एक फिंपल formula है जो recommended है कि आप अपने वजन को kilogram में जो वजन है उसको 28 से multiply करें तो आपको जो number आएगा उतनी calories आपको लेनी है खतम उतनी calories आपने ली तो आपका calorie deficit वो रहेगा इतना कि आपका हर हफते में एक pound याने आधा किलो वजन कम होगा यह safe limit है यह safe limit है आधा किलो वजन कम करना आधा किलो से एक किलो एक week में मैं fat loss की बात कर रहा हूँ मैं water loss की बात नहीं कर रहा है muscle loss की बात नहीं कर रहा fat loss होगा एक किलो आधा किलो fat loss बड़ी बात होती है लंबे समय में बहुत फाइदा देगी सबसे पहले अपनी calories calculate करिए अब non-veg वाले अपनी calories पूरी करेंगे जो भी calorie आपकी आई मान लीजे आपकी calorie आई है 2000 आपकी calorie आई है 1500 आपकी calorie आई है 1200 तो उस पूरी calories 1200 calories में आपको कितने carbs, कितने protein और कितने fat खाने है यही decide करना है और फिर जो जो दिन भर में खाते हैं उससे कितना carbs, कितना fat, कितना protein यह मालूम करना है बहुत easy चीज है, ज्यादा difficult नहीं है तो आपने क्या करना है एक ratio maintain करना है ratio मतलब, चाहे आपकी 1200 calories है, 1500 यह 2000 है carb, protein और fat का एक ratio होना चाहिए, वो ratio maintain करेंगे, तो बहुत easy होगा protein 1 carbs 2 fat half यह ratio रखना आपने, अगर आप इसको रखोगे, protein 1 carbs 2 fats half, इतना ratio इसका मतलब, अगर 100 gram protein खा रहे हो रोज, तो 200 gram carbs खाईए, और 50 gram fat खाईए, यह अगर आप diet रखोगे, तो आपका वजन कम होते जाएगा, obesity का नामों निशान खतम हो जाएगा कुछ समय बाद, ठीक लेकिन इसको progressive deficit करना है, तो progressive deficit आप 1-2 महीने यह diet खाएंगे, उसके बाद 1-2 महीने के बाद, आप 100 gram protein की जगा, आप क्या करेंगे, carbs कम करेंगे, protein नहीं कम करेंगे अब protein उत्ता ही रखेंगे, progressive deficit में, आप carbs को 10 gram, 20 gram हर महीने कम करते जाएंगे fat को और कम नहीं करेंगे, carbs कम करते जाएंगे, जब तक 1-1 नहीं होता, और उस diet पे जाएंगे, जहां 1 protein, 1 carb और half fat आजाएगा, तब आपका मोटापा खतम, lean body, एकदम muscularity आएगी, उसको हर एक एक महीने में करेंगे 10-10 gram, 20-20 gram तो कम होता जाएगा, बहुत जोरदार basic है ये diet का, ये समझ लिया, तो सब समझ लिया, ये veg के लिए भी माइने रखेगा, non-veg के लिए भी माइने रखेगा, weight loss में अगर आपको इसमें पता नहीं है कि कौन सी चीज में कितने काबज है, कितना protein है, कितना ये है तो एक ही चीज डाउनलोड करनी है IFCT Indian Food Composition Table 2017 IFCT 2017 जो आप डाउनलोड करेंगे, freely available है इंटरनेट पे, ये Indian Health Ministry के थूँ डाली हुई है Indian Authentic Database है, इसमें आपको पता चलेगा कि कच्ची चीजों में Raw Vegetables, Raw या आटा, चावल, डाल, रोटी और सबजी, भाजी, धनिया, अदरक हर चीज में कितना क्या spices से लेके, fruits तक और हर चीज में कितना protein, कितना fat, कितना क्या है बहुत आसानी से समझाये गया है आप इसको देख के आराम से समझ सकते हैं अगर इसको समझने का वीडियो चाहिए तो वीडियो Science of Nutrition by Dr. Education YouTube चैनल पे हमारे मौजूद है, वो आप series देख सकते हैं, इस तरह से अगर आप डाएट खाएंगे, तो आपका वजन हमेशा कम होगा ही होगा, no doubt आपकाँ प्राट को आपकाँ आपकाँ